नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। अगले वर्ष से बदलेंगी कक्षा तीन की किताबें। देख लेते हैं खबर क्या है। बेसिक शिक्षा परिषद की स्कूलों में कक्षा तीन की किताबों, किताबें अगले वर्ष से बदलने की तैयारी है। किताबों में बदलाव के लिए राज्य शिक्षा संस्थान से जुलाई में प्रक्रिया शुरू हो सकती है। नए पाठ्यक्रम के साथ ये किताबें बच्चों को सत्र 25-26 में मुहैया कराई जाएंगी। नई शिक्षा नीति के अंतर्गत किताबों में बदलाव किया जा रहा है। उसी के अनुसार राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद मतलब NCERT ने पिछले वर्ष कक्षा एक और दो की किताबों में बदलाव किया था। NCERT के पाठ्यक्रम को बेसिक शिक्षा परिषद ने इस वर्ष से लागू कर दिया गया है। पहले चरण में कक्षा एक और दो की किताबों को बदला गया है। NCERT की तर्ज पर तीन किताबें हिंदी, अंग्रेजी और गणित लागू कर दी गई है। उसे उत्तर प्रदेश के परिवेश के अनुसार बदला गया है। <clears throat> खासकर हिंदी और अंग्रेजी के कुछ अभ्यास हटाए जाए या जोड़े गए हैं। वहीं संस्कृत को हटा दिया गया है। NCERT से इस वर्ष कक्षा तीन की किताबों में बदलाव किया गया है, इसलिए अगले वर्ष बेसिक शिक्षा परिषद की किताबें भी इसमें लागू करके बदली जाएंगी। अगले वर्ष से कक्षा तीन में चार किताबों हिंदी की वीणा, अंग्रेजी की संतूर, गणित की गणित मेला और उर्दू की सितार होगी। तो इस वक्त बेसिक शिक्षा विभाग में भी किताबों को लेकर NCERT के तर्ज पर ही कार्य हो रहा है, जो कि एक अच्छा कार्य है। किताबें बच्चों के हिसाब से बदलती भी रहनी चाहिए, नया कंटेंट जुड़ता भी रहना चाहिए। जैसे जैसे पढ़ाई का स्तर बदल रहा है, पढ़ाने का स्तर बदल रहा है, उसी हिसाब से किताबों का भी स्तर बदलता रहना चाहिए। NCERT हमारे देश की सबसे बड़ी संस्था है जो इसके प्रतिकार करती है और शोध करके कुछ न कुछ नया करने का प्रयास करती है। उसी प्रकार से उत्तर प्रदेश में भी बेसिक शिक्षा परिषद में भी उन्हीं की किताबों के तर्ज पर कार्य हो रहा है। हालांकि फिर भी कुछ बदलाव उसमें ज़रूर किया जाता है, क्योंकि NCERT पूरे देश के एक लेवल पर है <clears throat> और उसका भी लेवल थोड़ा ऊपर है। लेकिन हम बेसिक शिक्षा परिषद की बात बात करते हैं तो यहाँ पर बच्चों का लेवल अभी NCERT के बच्चों के लेवल पर नहीं है। अभी भी यहाँ पर गांव का परिवेश है, इसलिए उनके स्तर और उनके अनुसार कुछ कुछ बदलाव करके, कुछ पाठ हटाकर, कुछ नए पाठ जोड़कर किताबें बनाई गई हैं। जो ये नई किताबें हैं वो आपको 25-26 तक देखने के लिए मिलेंगी। फ़िलहाल जो किताबें हैं वो आ चुकी हैं, लगभग लगभग सभी विद्यालयों में किताबें बट भी चुकी हैं। कक्षा एक और दो के लिए अभी किताबें आपको देखने के लिए शायद नहीं मिली होंगी, कुछ विद्यालयों में शायद पहुंची होंगी, तो वो स्कूल खुलने के बाद आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। विद्यालयों के साथ साथ किताबों में बदलाव होना चाहिए और बच्चों की बस गुणवत्ता पर ध्यान देना चाहिए और जो एक शिक्षा का एकमात्र महत्व है और ख़ासकर बेसिक शिक्षा परिषद का एकमात्र जो महत्व है या जो एक कार्य है वो छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को फ्री एजुकेशन देना है। इसलिए बच्चों तक किताबें पहुंच रही हैं, बहुत अच्छी कार्य है। लास्ट तक अपनी वीडियो देखी उसके बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।